अच्छा तुम्हारी वो कंस्ट्रक्शन कहां तक पहुंची? अलहम्दुलिल्ला, सब ठीक चल रहा है यार एक मश्वरा तो दो कंस्ट्रक्शन के लिए सरिया कौन सा खरीदो? मॉडल स्टील का सरिया ही खरीदो इसमें क्या खास बात है? मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन कौलिटी एशोरंस लैब से पास होता है जहां पर इसकी मजबूती और मयार को परखा जाता है और यूं हमें बेतरीन कौलिटी दी जाती है सिर्फ दावा नहीं किया जाता है अरे यार मैं तो समझा के तेरा ये दिमाग सिर्फ चत्रेंज में ही चलता है मॉडल स्टील, मॉडल अफ स्ट्रेंग्ध असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हो शाहिद मिया प्रोग्राम खौबों से तबीर तक इस सफर में एशियन ट्रेड टीवी के साथ नाजरीन आपको हमेशा हमें एक ऐसे परसिनलिट्री से मिलवाते हैं हमेशा अपने हीरो से मिलवाते हैं जिरोंने पाकिस्तान के तरकी में उनकर नमाया करदार होता है पाकिस्तान के तरकी की जब भी बात करेंगे ना तो हमेशा एक वर्ड हमारे सामने आता है जो पाकिस्तान के लिए गेम चेंजिंग भी है जिसके पूरे दुनिया की नजरे इस वकट उस प्रोजेक्ट के उपर है और वह प्रोजेक्ट है हमारा CPAP और CPAP के जब बात करेंगे तो हमारे सामने एक हमारा एक हीरो है जिन्होंने CPAP के उपर बहुत सारी उनके खिदमात है इतनी खिदमात है शायद इंटर्व्यू में कबर नहों सके और अभी रिसेंट्ली एक और उनके पास डेजिगनिशन आया है उनको गवर्मेंट पाकिस्ता और CPAP के नहीं के बार्ड ऑफ इंवेस्मेंट का CEO आप समझ कियोंगे मेरे साथ कौन है जनाब हसन दाउद साब तो मैं बात कहरा हूं हसन दाउद साब की हसन दाउद साब इस वक्त मेरे साब मेरे साब मजूद है मैं का ओफिस पे हूँ तो आए जानते हैं उनकी कहानी उनक की जबाने की असलावलेकम सर्थ कैसे हैं आप मेरे बहुत यानि कुछी के बारत है कि आज मैं इतने कदावर शक्सियत के सामने बैठा हूं और कोशिश करूंगा आपके अंदर से कुछ ऐसी चीज़े जानने की पाकिसान के उस प्रॉजेक्ट की सी पैट जिसको कहते है जि की गौवर्मेंट की तरफ से मिला है बार्ड अफ इन्वेस्मेंट के आप प्रेजिडेंट सी यू है तो सबसे पहले थोड़ा सब दाई है जर्णी कैसे स्टार्ट होती है वो हसन दाउत जो नहौर की गलियों में खिला करते थे आज वो स्रामाबाद प्लैनिंग कमिशन के यह जो आफिस है उसमें पैठे किस तरह से प्लीज अफर्स फ़ल अपकर बहुत है कि आपने मुझे सकता कि मैं आपकी काविश में कॉन्टिविक कर सकते हैं तो आपकी काविश है कि पाकिस्तान का असल इमेज दिखाने के लिए बहुत सथी आपने है साफ्टिव नेशन है और हमारे अंदर वो खुदा ने हमें सलाही दीनी है जो शहाद बहुत का है जहां तक आपके प्रोग्रेम का नाम है खाफ से तावीर तक तो शहाद मैं नहीं पहुंचा खाफ देखने के प्रसेस में हूं और मैं समझता हूं कि तावीर जब होगी अगर आप से ल नाज़ों मैं पूछें तो होगी जब हम छे लाग के करीब जॉब्स करीट कर सके हैं जब स्पेशल एक्टापिक जोर पाकिसान के अंदर इंडस्ट्रियलाजेशन हो सके हैं जब तमाम प्रसुबों के अंदर रोड्स औरीजनल कनेक्टिविटिए और पाकिस्तां गवाद सफर है जो हमने करने हैं अच्छी बात यह है कि इस सफर की जो वीजन है वो प्राइम मिनिस्टेर अपने अर्टिकुलेट की है या इससे पहले हुई जिए वो सीपेक के बारे में एक प्रोटल सेनरजी है हमारे स्टेक होल्डर्स चाहे वो प्रडिशन्स हो चाहे वो एकड स्टिमूलस हो पाकिस्तान की इतना देक है क्योंकि हम सब स्ट्रॉंग स्टेबल प्रॉस्परस पाकिस्तान चाहते हैं और उसके लिए बहुत जरूरी है कि वो तौम उपर्ट्यूनिटिया जो विदिन पाकिस्तान या रीजिन में उनसे फाइदा रा सकता है जो सबसे बड अधाती तौर पे जब में चाहिना में चाहिना में जडिप्रोमेंट पर चार साथ और वियत नामें भी इसी अरसे में तो मैंने रेलाइस किया कि जो बेल्ट एंड रोड है उसकी इंटिग्रेशन है वो यकीन पाकिस्तानी सब्सक्तिती है और खुश की बात है कि अक्रास दी पार्टी अक्रास दी पार्टी गैन्वस इस चीज़ को समझती है और हम चाहते हैं कि रिजनल कनेक्टिविटी और पीपल टो पीपल इंडिरेक्शन अनिम्पीडिट्रेट इसकी नतीचे में पाकिस्तान के अंदर इकनामिक गुरूतास है कि क्योंकि एक अमीर स्टेबल और प्रोस्परस पार्टी साने चाहते हैं नो लोट तो अबड़ सब ये तो बिताईए का गौर्मेंट चेंज होने से जो पहली गौर्मेंट थी उन्होंने बहुत अच्छे इस पर इनिशेटिव किये थी और चालगा तसलसला और अभी जो गौर्मेंट के उनकी हम लोग खौब बहुत जल्दी देख लेते हैं लोगों से उमीदेवी वववस्ता कर लेते हैं ठीक है आम इन्सान को सी पैक का पूछ उसको सी पैक का वफूम शाहिद नहीं पता होगी ठीक है लेकिन वो ये समझता है कि इससे हमारे मुलक के तकदीर दूर बदरेगी तो आपका क्या है कि उस सी पैक वह वाकी जो कहा जाता था कि ऐसा होगा अभी भी हम उसी बीजेंग में अंडर दी यादी सुपर वीजन गॉर्मिन और पाकिस्लान चल रहे हैं बहुत अच्छर सुवाल है और यह बहुत ही फ्रीक्वेंट्ली आस कुशन है जब से ये गवर्म पाकिस्तान को देता है उसकी तैयारी उसकी एक्सीक्यूशन ऑर उसके लिए जो रेकोजेट वेपिंग इनवार्मेंट्ट है उसको इंसोर करने की वार्मने जैसे का यह समसुल है और इसमें तवाउप स्टेप्रोंटर्स तमाम लीडिशिप ग्रोटली कमेटिट है इरिस् का विजन जो है वो क्लेरली तीन एडिया में मैं उसको आफनी नजार में देखता हूँ एक कि पाकिस्तान से खुर्बत का खाद। दूसरा ये कि पाकिस्तान के अंदर अग्रिकल्चर को हाँ और तीसरा ये कि कनेक्टिविटी बिट्वीं लेस्ट अडिया जिया रूरल एड ये क्लेर बिसाइड सो में अधर एजेंड़ देखिया है वट से पैक वाइज या जीजनल के लिटीविटी ये डिवलोपन वाइज ये क्लेर ये उपके रहना है तो इसके नतीजे में उनकी पूरी कोश्च आए कि पाकिस्तान के अंदर जो यूद है उन्ग जो के नैचली अदि पकिस्तान के लिये खजाना है अपकिजाना है हमारी उमीद है हमारी लेकिन हमें उस अमीद को चैनलाइज करने है इनर डायटिश्म और इसके लिए चाइना को मौडल हमारे करेक्टरिस्टिक्स में रहते हुए आट जाए बहुत अच्छा मौडल है तो करनों ने में क्लेरली विजन दिया है कि वो यह चाहते हैं कि सीपे के थ्रू और बाकी इनिशिटिव के थ्रू पाक साइन के अदर मुडबत का खात्मा और तालीम अव एग्रीकल्चर गुरोथ हो उन पे हम क्लेरली विजन दिया है कि आने के बाद जहां बहुत सारे बन गया है इंडिस्ट्रि कोपरेशन के जाइन वर्क इंडिया और बहुत तेजी से इसको फॉर्म्न डू गॉर्मन इंटरेक्शन इसको बिजनस तो बिजनस अफिक इंडरेक्शन इदर पर तो यह समझते हैं कि इन तमाम स्पेशन एक्नामिक जोन या इंडस्ट्रियल प् जो चेम्बर्स हैं उनको इंवाल्स करें ताकि हमें बिल्कुत सही डिरेक्शन पर हम एज़ टीम आपे जा सगे यह नहीं हो कि आइसुलेशन में कोई किस तरफ जा रहा है को दुस्तर जा रहा है तो गर्मन और प्राइविट सेक्टर के जो जो पार्टनर्शिप है वो प् इसे कम्यूइटी रीड की हडी का करदारदाब करते हैं किसी भी सोसाइटी में अच्या जब हम उन लोगों से बात करते हैं मुतरिफ यह आशूसियेशन से चैम्बर से ऐसी सीपी आई से फेडरेशन में और बिजनेस कम्यूइटी जब मैं सीपाक के बात करता हूं वो जाने लिए बेनिफिट है उसके बेनिफिस्ट होगा ये प्रोज़क्त अजर अब चाइना को लाके सौरी यदि चाइनीज गौर्मिंट और चाइनीज लोगों को लाके उसी पैक सारा कुछ करना है उन्हीं का शेयर उसमें जाने ज्यादा तो फिर शायद ऐसा नहीं नहीं सम कि अमारा कुछ पास हिस्ट्री में एक्सपीरियस भी एसना है जिसके अंदर हम मुख्तलिफ आप से एक शकूख हमारे हम नेगिटिव जादा सुचें जादा है अच्छी चीजों के एंड डिजर्ट में भी कहने को एक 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 कांट्रोवर्सी आदे देदा हुआ बहुत ही इसके अच्छी जादा में रिजारे हैं लिज़ती ऐसे छुड़े लिए फिसके अगीजार पास हुआ हूं हमारे हैं बहुत सारे सवाल के इस्ट इडिया कंपनी च्पर बिल्एंडिय को आप्रिशुनिटी है जिसमें जौंट वंचिश करते हैं और उन प्रजिक प्राजेक्स में जाएंट वंचर करते हुए पाकिस्तानी इंडस्ट्री की कपेस्टी में लगए जा से कुई हैं क्योंकि चाइना तो ग्रोग कर चुका है और चाइना इसो कि दुनिया की सेकंड बर्ड लिगस एकॉनमी है और आगे बहुत तेजी से और आगे जा रहा है और अगे जा रहा है जो कि उनके पिछले दस साल में कम तरीन ग्रोग है फिर भी उस वह सिक्स परसन इतना बड़ा और उस सिल्सरे में मैंने देखा कि टोटल फॉर ट्रिलियन का उनका वह है ट्रेड है इन बाउंड और उसका अगर फाइब पर्शन पी अगर सीपै के रूट से जाने लगे या फिर आगे पटने लगे तो आप इमेजिन करें कि ये बिलियन उफ डॉलर बता है और पाकिस् कर दो ताकिस्टेशनल जो डेकौर्मेंट्स हैं बिसनेस के र्कौर्मेंट्स हैं हमारे जो पिलर इंडस्ट्री अपको सेवगाठ करते हुं हम आगे बढ़ रहे हैं जिस्केशन बाउन जुसरी ये चीज़ है कि हमने सीजी के अंदर वो इंडस्ट्री लानी कुश करनें ज कि गुवर्मनें ने उनको डिरेक्शन दी लिगनाब एक ऐसे स्टेज आगी जिसमें अब वो हमें काइड कर रही से लिए हमने एक सीपैक बिजनस फोरूम बनाया है जिसके अंदर लीडिंग बिजनसमेन है वो डिरेक्शन दे इसके लाब हम चाइना पाकिस्तन बिजनस फोर कि अब बहुत तेजी से एक्टिवली आगे बढ़ने ही पूश करें जो मेरे नजदीक जो जादा इहम चीज है वो यह है कि जो हमारे स्टूनेंट्स हैं जो लेबर हैं उनकी कपैस्टी कैसे बढ़ाई जाए क्योंके बहुत सारी चीजें हो लिए ना सिरफ सी बैक हो रहा ह जो देख रहा हूं कि बाहित जो डिसकुशन है वो फूर्थ इंडस्ट्री रवोशन के बारे में जाद है जहां पर आर्टिफिशल इंडियंस के बात है तो उस सिलसले में जब आप देखते हैं कि यानो आप की यूथ उसलिया से पर पेर रहा है तो उस पे मुझे थोड़ सेंटर हो बहुत तेजी से ड्वेलप हो रहे हैं अब किसी स्लेमन का वादन में स्टेट आप दी हार्ट सेंटर बना रहे हैं नेफ्टेक ने अपने जो वराल स्ट्रक्चर है उसको बहुत जादे इंप्रूफ किया है और बूर्ड ऑफ इंबेस्मेंट के साथ मिलके उनने इंडेंटिफाई किया है वो कौन सी इंडेस्ट्रीज है जहां पर हमारी यूथ हाभी गुरू कर सकती है जहां पर जॉप और इंप्लॉइमेंट के रिपार्मेंट हो तो बहुत अच्छा मैं बहुत ज़्यादा पॉजिविटी देखता हूँ और एकॉनमी वाइज में में करता हूँ कि अभी यह जो रिस्ट्रॉक्चिंग प्रॉसस है जब यह खतम होगए यह एक्चुली सपूर्ट करेगा हमारी ओवराल ग्रोथ की मेकनिफमेंट को और भी शायद हमें इस स्टेज में महसूस ऐसे लगता है कि शायद अनिशी स्टेज में लगता है कि यह रिस् अनिशनलिजम बिद्ट वो ऐसे प्लेयर्स का हम के साथ मिल के काम तरना पार अच्छा है अपने एक फॉर्म बिसनस फॉर्म बनाया सी पाक के वारे से इसमें अगर वसाही जिन नमाइंदे जिसको बिसनस कम्यूटी से आप लेके रहे तो यह अच्छा आप लोगों का कम द अच्छा आप लिए जिमेदारी आगी हो और झाल्म आप लेके जिम्साब करते हैं इसके किस तरह से आप देखते हैं और भी इसके लिये क्या प्लाइनिंग होगी किस तरह से क्या एप्ला सब्स्टर लेतार देखे हैं कि पाकिस्तान नहीं हैं पौडब करके सके और उस लिखाद से जो बोर्ड आफ इंवेस्मेंट होते हैं जाए फिर्ड लेवल के वे उंका बाहत है Byzmusik Omega क में तरच्छार कर दूआ है कि बन तरजीदेएं अपयतन है कापोलिया से लाओस वियत्-डाम से ये Safee इन्डिया से कुणके आजिस्सेमेंट तो फलो कर रही है लिज़र्स मभादिज अश्यवाड़ आई क्योंके उन्हुत हूँ कि ये सेचरी और अगले 50 सा Mins और इषिया के साल है। और इसके अदर एकॉनोमी आप देखे हैं। छाइनोनेशी उन्हाएं को देखे हैं। तो इसमें मेरे ख्याल में के ऐडर हृऊचे और निच्रिव औरॉमन्ट निचे बानेकत हैं। लेवरिज करें, सही तरह इसको मार्केटिंग करें, दुनिया को बताएं, क्योंकि पहले के पीके और जो फाटा का रही है, जो के पीके साथ मर्च हो गया है, उन्हों आपको पता है, टेर्रिरिज्म की वज़ा से और आलाद की वज़ा से उधर इंवेस्मेंट निया से, अब आपको इसटेज आगए है, जिसके इंवेस्मेंट, जै हो चाइणी के वेस्से हो वेस्से हो उसके आने के वाज़ा देंगाएं, तो मैं इसको जाती तौप एक चैलेंज और एक और एक अफुर्चोंड़नी समझता, कि मैं अगर कांट्रिबूट कर सकों के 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 डिवलो तो उसलिया से मेरे बहुत खुश हूँ और इंशाला बहुत जद मैं KPK जोइन कर लूँगा मैं समझता हूँ कि मेरे जो एक्सपिरियंस है और वर्किंग अबरॉड वर्किंग चाइनिज उसको मैं सही तो परिंग के मिकेंद हैं हसन सब यह तो वही पाप है जिसके तबीय विदिक नहीं होनी और अभी आगे सफ़र जानी है लोग जाना चाहते हैं आपके पर्सनल लाइफ के आपका बच्पन कहां गुज़ार कैसा गुज़ार बच्पन में क्या सूचते थे कि यह नाई थी यह प्रिंट थी इसमें जाना के किसी और तरह से आप आगे तो उसे बताईए चीज़ बच्पन से जादा कूंके मैं बच्पनल अगे जासे जासे का हैं इंस्पिरेशन इंस्पिरेशन एंग उप इससे लेसं जासे किह दोघए के मैं मैं अपनी पर्फेशनल लाइफ में बहुत जगों कि एज एजारी एज़क प्रजेक्स मारी में पढ़ा था निखता है तो अचिनर में अग्जबा ओभी एक टो यहां अग्वेरश से अगर्मुन की विवाल कॉफेर के सब्सक्राइब बुब्लिक सर्च कर दों करता था मैं अपने इंटर्व्यू में कहा था कि मैं यह दो काम चोड़ सकता हुए एक यह कि मैं पढ़ाना नहीं चोड़ सकता हुए दोनों काम की मुझे जो इंटर्व्यू से और जो मेरा जेनर सेलेक्शन की हुए इस बात पर अगी हुए कि बिलकुल आप यह करते रहें तो यह काम भी मैं साथ करता रहा हुए तो पी आइचिंग आज कर की तक इसमार्ट केनलोजी है जिसमेरे स्मार्ट फोन है जिसका हम बेदरे इस्तवाल करते हैं यह स्टप्स तो शाहिद कहीं जाद है इस्तमार्केट है वीकी यह इचिंग आज के आज के हुंए डिसोर्स को यह अप्रिटी देते है कि वो मल्टी डिवक्ट ही हुए और एक जोखवादीन हैं उनके लिए भूत मौकश हैं, तो मैं आपके सवाल से अगर मैं कोई लेसें डॉख करो मेरे पेडर, मेरे सवारे हयात से, तो मैं लिसन के इंसान एक ही वक्त में तीन यार चार काम आज अज अचार काम के टेकनलोडी तीन ने बहुत असानी से ज़ता हैं, उ अगर आपके अंदर ये दोनों हैं, आप पॉजिटिविटी कि आप इसके नतीजे में क्या कॉंट्रिबूट कर सकते हैं, I think, ये मेरे लेसन दॉपर, मैंने, मैं लोहर से बिलों करता हूं, और लोहर के बारे में क्या बात करें, आपका दावर भी लोहर से हैं, और हम उन मैं लोहर ने लेकर चाहिए, तो हम ये थे कि हम पैदा होदी जंग गई को मैं लोहर देखे हैं, और बहुत सारे लोग आए, कांट्रिबूर की है, एक मैंने भी जिन्देगी में असूल रखा, मैं अपने बच्छों को हैं, मैं इसको दूरी करें, कि जो उस्ताद की लाए किया, और अलहमदोल्ला खुदा ने सक्सेस दी आज जिस जगापे हैं, आगे भी खाग बहुत देख रहे हैं, और भी हम अपरेशनल लेवल में हैं, वो लोग जो कांट्रिब्यूट करते हैं, लीडर्शिक की डिरेक्शन, उसको उसको हम करें, and I'm glad to say कि पाकिस्तान करना है, प्रोफेशनलिजम पर्मोड हो रही है, प्रोजेक्ट मैनिमेंट पर्मोड हो रही है, लोगों को अपर्चुनिटी जो मेनत करना चाहते हैं, उनके लिए उपर्चुनिटी क्रेट और हो रही हैं, लगता है ऐसे on the surface के शायद जॉब मार्कित, लेकि वो लोग जो म इनके मुझे लेक्ट में पता होने का फाइदा हुआ है, थोड़ी सी अरविक लेक्ट में ने में रहा हो उगा हूं तो मैंने लेंग्ट जहां भी रहा हूं पर लेंग्विज उसकी स्थने की जोश्की एटलीस मार्कित लेंग्विज जो बजार की ज़ती दोग रही हैं, उसको मैं ने वापस आके पाकिसान में पॉट पढ़ा, बहुत देखा, इस सिने में बहुत रिसर्च की, गन्फूशन इसम को पढ़ा, तावीजन को पढ़ा, तो मैं यह जरूर कहूंगा कि जब भी स्पेर टाइम हो, यह समर ब्रेक्स होती हैं, बिंटर ब्रेक्स होती हैं, उसके अंदर अगर लेंगविज स्किल्स आसेट कर सकें, इस वापर स्किल्स आज़िए, आज़िए फूचर में इसके बहुत डिमार्ड होगी, और वो आपको और मेरा यह भी ख्याल है, कि अब तीन चीज़ों यह चार चीज़ों की बांडरी जहीं रहें, यह रिजिनल बांडरी से बाहा होगा है, चाहे वह एजूकेशन होगा है, इन्फॉमेशन होगा है, चाह से लिए इसके पहुत है, तो लोग वाँ पर जाते हैं अपने सोशल कंस्टेंट्रीन्स के देखेए, तो मेरा दाती यह ख्याल है कि हमारे सुमुन से परिपेर कर से क्या हम प्रफेस्टेंस के तुकि जो अच्छों है है बेदिकल से तूप्सित बेहा होगी है, आपको आप कॉंटिबूटरी लाइफ बढ़ रही है तो उस इंसरे में आपने सुन रहे बाते आप अपने आप बहुत बड़ा एक इंस्टिट्यूट है जिनके बहुत सारी चीजे और बहुत सारी बाते एक निशिस्त में हम कवर नहीं कर सकते हैं इन्शाला इस उमीद के उपर हम इनसे प्रामिस भी लेंगे कि नेक्स्टिट्यून के इंटर्व्य जो होगा जहां से बात खत्म होगी वहीं से शुरू होगी वहीं से शुरू होगी और साथ आपको बहुत बहुत अगे मुबारिक और आपका शुक्री आप इतनी किमती इन्दर कॉंट्रिवूट करेंगे पकिसान के सही इमेज पाकिस्तान में और रॉल्ड वाइट देशा थेक्ट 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 पाइचा तुमारी वो कंस्ट्रक्शन का तक पहुंची अल्हम्दोलिल्ला सब ठीक चल रहा है यार एक मश्वरा तो थो कंस्ट्रक्शन के ल मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन कॉलिटी एशॉरंस लैब से पास होता है जहां पर इसकी मभूती और मयार को परखा जाता है और यूं हमें बेतरीन कॉलिटी दी जाती है सिर्फ दावा नहीं किया जाता है अरे यार मैं तो समझा के तेरा ये दिमाग सिर्फ चत्रंज में चलता है